हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं कद्दू की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने एकदम छोटा सा कद्दू लिया हुआ है, इसको जो है कटिंग कर लेते हैं। तो हमारे यहाँ का रीत है, जो घर में मर्द रहते हैं वही सबसे पहले कद्दू को तोड़ते हैं, फिर जो महिलाएं हैं फिर बाद में उसे कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे हस्बैंड जी ने अच्छे से तोड़ लिया है। अब जो है इस कद्दू को जो है छोटे छोटे पीसेस में हम कटिंग कर ले रहे हैं। इसी तरीके से आपको भी कटिंग करना है, एकदम छिलके सहित जो है। जिस तरीके से हम आज कद्दू की सब्जी बनाने वाले हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने कद्दू को अच्छे से कटिंग कर लिया है। साथ ही साथ टमाटर, मिर्च, लहसुन को हमने अच्छे से कूट लिया हुआ है। एक प्याज लेना है और सारी सब्जियों को जो है हमने अच्छे से धो लिया है। अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई लेना है, कढ़ाई में डाल देना है सरसों का ऑयल, उसमें डाल देना है छोटी चम्मच से जीरा, एक चुटकी मेथी, थोड़ा सा सौंफ और थोड़ा सा मंगरेल, ये मंगरेल होता है वो डाल देना है। दो तेजपत्ते, एक सूखी लाल मिर्च तोड़कर डालिए, ये खड़े भी डाल सकते हैं। उसके बाद कूटा हुआ लहसुन ऐड कर देना है और कूटा हुआ हरा मिर्च कूट कर ही लहसुन लेना है आपको, बहुत ज़्यादा इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और एक बारी कटा हुआ प्याज को अच्छे से सारे तेल में मिक्स कर देना है। एक मिनट के लिए थोड़ा भून लेंगे। उसके बाद कद्दू डाल देंगे। ये देखिए, कद्दू डालने के बाद जो है इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसमें आपको ऐड कर लेना है टमाटर। टमाटर है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। फिर एक चम्मच धनिया पाउडर का मसाला ऐड करना है। इसमें जीरा पाउडर भी है और मिर्च पाउडर भी। स्वाद अनुसार नमक लेना है, हल्दी पाउडर लेना है और एक चम्मच गरम मसाले। सारे मसाले डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिएगा। इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से मिक्स कर दिया हुआ है हमने, ताकि जो है पानी ये छोड़ दे। और कवर करके एकदम लो फ्लेम पे इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकने देना है। देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और कद्दू जो है हमारा कुछ हद तक पककर तैयार हो गया है। ये देखिए, और इसमें पानी का यूज़ हमने बिल्कुल नहीं किया हुआ है, क्योंकि कद्दू जो है एकदम छोटा था तो वो पानी छोड़ रहा है। अगर आप थोड़े मीडियम साइज़ के कद्दू लिए हुए हैं तो उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, मतलब आधे गिलास से कम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने डाल दिया है आम का अचार। इससे क्या होता है, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और थोड़ा सा खट्टापन आ जाता है कद्दू में, क्योंकि कद्दू थोड़ा सा मीठा होता है इसीलिए खट्टा खट्टापन आ जाता है आम का अचार डालने से और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट सब्जी लगती है। तो इसे हमने पाँच से छः मिनट और पका लिया है और ये हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। ये देखिए, मैं हाथों से दबाकर दिखा रही हूँ कितने अच्छे से ये पककर तैयार हो गए हैं। तो अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि हर रोज़ मेरे चैनल से आपको नए नए वीडियो मिलते रहें। तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा कि ये हमने कद्दू की सब्जी कैसी बनाई है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक्स।